अगर आप उर्जा के इस आयाम को सक्रिय करते हैं, तो जीवन के अन्य आयाम खोल जाएंगे. एक चीज ये है कि क्या आप उन आयामों के लिए तयार हैं? कुंडलिनी योग मूल रूप से सबसे जोखिम भरा योग है. मैं जोखिम भरा इसलिए कह रहा हूँ, क्यूंकि ये सबसे शक्तिशाली भी है. अगर आपको गहरी खाई में कूदना है, तो या तो आपको पागल होना चाहिए, या आपको किसी पर जबरदस्त भरोसा होना चाहिए. तो कुंडलिनी क्या है? अभी मैं बोल रहा हूँ, ये कुंडलिनी है. आप सतर्क हैं और सुन रहे हैं, अगर आप सतर्क होकर सुन रहे हैं, ये कुंडलिनी है. एक भूल खिल रहा है, वो कुंडलिनी है. एक कुत्ता भौक रहा है, वो भी कुंडलिनी है. या दूसरे शब्दों में अस्तित्व की मौलिक जीवन शक्ती को हम कुंडलनी कहते हैं अब सिस्टम के भीतर, मानव प्रणाली के भीतर अगर आप इसे एक तरह के जीवन पैकेज के रूप में देखें तो ये जीवन का एक टुकड़ा है जीवन का ये टुकड़ा एक खास तरीके से इस उर्जा की पर्तों के साथ पैक किया गया है उर्जा का एक आयाम तुरंत जीवित हो जाता है क्योंकि ये आपके अस्तित्व की प्रक्रिया के लिए जरूरी है उर्जा के अन्य आयाम तब तक जीवित नहीं होंगे जब तक आप उनके बारे में कुछ नहीं करते जब तक आप उनके बारे में जागरुक नहीं है और उन्हें एक खास तरीके से सक्रिय नहीं करते तब तक वे अस्तित्व में नहीं आते वे शांत रहते हैं निश्क्रिय उर्जा उस उर्जा से बहुत बड़ी है जो अभी उपयोग में है अपना जीवन चलाने के लिए एक भौतिक जीवन को पूरी तरह से जीने के लिए एक पूर्ण भौतिक और बौधिक जीवन जीने के लिए आपको चक्रों में से बस 21 चक्रों को सक्रिय करना जरूरी है इन 114 में से अगर 21 सक्रिय हैं, तो आप पूरा जीवन जीएंगे आप किसी भी कमी को महसूस नहीं करेंगे आप एक पूरा भौतिक जीवन जीएंगे आपके जीवन में कोई समस्या नहीं होगी आप सोचेंगे कि आप एक बड़ी सफलता हैं लेकिन आप केवल 21 हैं जो कि 21 प्रतिशत से कम है, 114 में से 20 प्रतिशत से कम 20 प्रतिशत से कम में भी आप बिना किसी कमी के पूर्ण जीवन महसूस करेंगे जीवन का बाकी प्रतिशत वो किस बारे में है? अगर आपका इरादा सिर्फ अच्छे से जीने का है तो इसकी जरूरत ही नहीं है अगर आप उर्जा के इस आयाम को सक्रिय करते हैं तो जीवन के अन्य आयाम खुल जाएंगे एक बात ये है कि क्या आप उन आयामों के लिए तयार है सवाल ये नहीं है कि ये अच्छा है या बुरा सवाल ये है कि क्या आप उसके लिए तैयार है क्योंकि भले ही सबसे अच्छी चीजें आपके जीवन में आए पर आप उनके लिए तैयार न हो तो ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा आपके अनुभव में ये अच्छा नहीं होगा अगर कुछ आपके पास तब आया जब आप उसके लिए तयार नहीं थे, है की नहीं? अगर ये सबसे बड़ी चीज हो तो भी, शायद ये सबसे बड़ी चीज हो पर ये तब आई जब आप तयार नहीं थे, तो ये अच्छी बात नहीं है, है न? तो क्या आप तयार हैं? ये पहला सवाल है अगर आप तयार हैं, तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं? हम इसे कैसे सक्रिय कर सकते हैं? ऐसा करने के कई तरीके हैं कई कई तरीके लेकिन कुंडलिनी योग कुंडलिनी योग अभ्यास से लोग परिचित हैं? ठीक है. कुंडलिनी योग मैं किसी पर टिपणी नहीं कर रहा हूँ. कुंडलिनी योग मूल रूप से सबसे जोखिम भरा योग है. मैं जोखिम भरा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये सबसे शक्तिशाली भी है. सबसे शक्तिशाली हमेशा सबसे खतरनाग भी होता है. अगर गलत तरीके से किया जाए तो. अभी दुनिया में कई प्रकार की उर्जाएं हैं. बिजली को भी कई अलग-अलग तरीकों से पैदा किया जा रहा है. एक तरीका है कि हम इसे परमाणू रियाक्टरों के माध्यम से करते हैं. ये उर्जा उत्पादन का सबसे कारगर तरीका है. जिसे हम अभी जानते हैं. लेकिन ये सबसे खतरनाग तरीका भी है. है ना? जब चीजें गलत हो जाती हैं तो वे गंभीरता से गलत हो जाती हैं. जब चीजें सही होती हैं तो ये दुनिया में उर्जा का उत्पादन करने का वाकई सबसे आसान और अच्छा तरीका है परमणूर्जा लेकिन जब ये खराब हो जाता है तो ये वास्तव में इस तरह खराब हो जाता है कि आप इसे ठीक नहीं कर सकते कुंडलिनी योग भी ऐसा ही है ये सबसे शक्तिशाली है पर ये सबसे खतरनाक है ज़रूरी तयारी और मार्गदर्शन के बिना विशेशग्य मारदर्शन निरंतर मार्गदर्शन और देखरेक के बिना किसी को कभी इसका प्रयास नहीं करना चाहिए पर समस्या ये है कि इस पर किताबें लिखी गई है और सभी उच्चतम योग करना चाहते हैं कोई भी एसे शुरू नहीं करना चाहता सब जी के साथ वर्ण माला शुरू करना चाहते है ये रवया अपने आप में ही खतरनाक है जो शक्ती जीवन में परिवर्टन ला सकती है वो जीवन का विनाश कर सकती है सिर्फ इसलिए कि जरूरी प्रतिबधता, समर्पन, ध्यान और समझ के बिना इसे किया जा रहा है कुंडलीनी उपर उठने से अगर कुंडलीनी उपर उठती है तो आपके जीवन के आयाम इतनी तेजी से बदलेंगे कि आपको बाहर भी जल्दी बदलाव लाने के लिए तयार होना चाहिए वरना चीजें बड़े पैमाने पर बिखर जाएंगी शास्त्रिय योगिक परमपराओं में हम परिवारिक स्थितियों में रहने वाले लोगों को एक प्रकार का योग सिखाते हैं एक अन्य प्रकार का योग है जो हम तपस्वियों को सिखाते हैं ईशा में हमारे पास दोनों रूप हैं हमारे पास तप योग है और सामान्य योग भी है हम आपको तपस्वी योग कभी नहीं सिखाएंगे ये योग का सबसे शक्तिशाली तरीका है लेकिन इसमें अनुशासन और फोकस की जरूरत होगी जो आप अपने सामान्य जीवन में नहीं कर पाएंगे अगर आप उस तरह का योग करते हैं तो ये आपके बाहरी जीवन को तुरंट तोड फोड देगा अब ये योग आपके जीवन में जोड तोड करने के लिए नहीं बनाया गया है ये आपके जीवन को बहतर बनाने के लिए बनाया गया है जब जीवन बहतर होता है जब चीजें बहतर होती हैं आप अधिक पैसा कमाते हैं, आपका बिजनिस बहतर हो रहा है, आपका पेशा बहतर हो रहा है, आम तोर पर दुर्भाग्य से परम की तलाश करने की आपकी लालसा धीमी हो जाती है, तो वास्तविक अर्थों में ये तरीका अच्छा नहीं है, पर ये आज की दुनिया में काम करने का एक मात्र तरीका है, और ये एक मात्र तरीका है जो अधिकांच लोगों के लिए कारगर होता है, बहुत कम लोगों के लिए हम इसे अन्य तरीकों से कर सकते हैं, हम इन सभी चीजों को दरकिनार कर सकते हैं, और बस बहुत ही शक्तिशाली तरीके से काम कर सकते हैं, प सामाजिक परिस्थितियों में रहकर कुंडलीनी योग नहीं कर सकते वरना कुंडलीनी योग के नाम पर आप कुछ सरल कर रहे हैं क्योंकि कुंडलीनी योग आपको कुछ दिनों के भीतर बदल सकता है अचानक अभ्यास के दो दिनों बाद ही आप अपने ही घर में एक अजनबी की तरह महसूस करेंगे क्योंकि ये आपके बारे में सब कुछ बदल देगा क्या हम कुंडलीनी उचा उठा सकते हैं? हाँ हम कर सकते हैं एक तरीका ये है कि मददगार महौल बनाया जाए ताकि ये धीरे धीरे बढ़े दूसरा तरीका इसे इस तरह भढ़काना है कि ये जल्दी से बढ़ जाए अगर ये जल्दी से बढ़ जाती है तो सब कुछ नाटकी ये रूप से बदल जाता है अगर ये धीरे धीरे बढ़ती है तो बदलाव धीरे धीरे होगा आप समय के साथ बदलाव संभाल पाएंगे लेकिन अगर ये बहुत जल्दी होता है तो आप बदलाव संभाल नहीं पाएंगे ऐसा लगेगा जैसे चीजें बिखर रही है तो ऐसा करने के अलग-अलग तरीके हैं कितने तरीके हैं? बहुत सारे तरीके हैं मैं सभी तरीके नहीं बताऊँगा ऐसा करने के कई तरीके हैं मूल रूप से इसे करने के 112 तरीके हैं 112 तरीके हैं जिन से आप इसे अपना सकते हैं आधार से ओ, इसके लिए आपको ढांचे को जानना होगा, वरना ये बहुत लंबा हो जाएगा इन 114 चक्रों में से 7 ऐसे हैं, जिनें हम 7 आयामों के रूप में पहचानते हैं इन में से 6 शरीर के भीतर हैं, एक भौतिक शरीर के बाहर है इसलिए अगर आप इन 112 तरीकों को अपनाते हैं, तो आप 6 चक्रों को संभाल लेंगे सातवी को आप संभाल नहीं सकते 112 तरीके हैं जिनसे आप एक चक्र को प्राप्त कर सकते हैं, जिसे हम आगना कहते हैं लेकिन आगना से सहस्तरार तक कोई रास्ता नहीं है इसका कोई तरीका नहीं है आपको बस एक खाई में कूदना है अगर आपको खाई में कूदना है तो आपको पागल होना चाहिए या आपको किसी पर जबरदस्त भरोसा होना चाहिए कोई व्यक्ति कूदो कहता है और आप कूद रहे हैं क्योंकि आपको किसी पर इतना गहरा भरोसा है लेकिन जब वो जंप कहता है तो ये आपके लिए अच्छा ही होगा आप बस एक बिना तल के गड़े में कूच जाते हैं तो मुलाधार से आगना तक की यात्रा वहां पहुँचने के 112 रास्ते हैं पर वहां से वहां तक कोई रास्ता नहीं है ये सिर्फ एक छलांग है वो विश्वास में, भक्ती में या पागलपन में हो सकता है चुनना आपको है